हर जगह तू ही तू, हर जगह तू ही तू, मैं जिधर देखता हूँ उधर तू ही तू।
सभी प्रभु प्रेमियों को मेरा प्यार भरा राधे राधे। आइए मैं आपको कुछ और महत्वपूर्ण जानकारियाँ कुछ पुराणों से बता रहा हूँ। जैसा कि मैं बार बार कहता आया हूँ कि मानव जीवन बड़ा दुर्लभ है। हमारे पुराणों में, रामायण में, गीता में, भागवत में, वेदों में, शास्त्रों में, सब जगह पर इस चीज़ का विशेष वर्णन किया गया है कि मानव जीवन से ज़्यादा महत्वपूर्ण कोई दूसरा जन्म नहीं है, कोई दूसरी योनि नहीं है। लेकिन इस मानव योनि में भी हमारे पुराणों में कहा कि मूढ़ कौन है। मूढ़ समझ रहे हैं? मूर्ख कौन है? इंग्लिश में कहूं तो फूल कौन है? Who is fool? कौन है मूर्ख? भगवान ने स्वयं ने कहा है कि मानव जन्म लेने के बाद जो जीव मुझे छोड़कर व्यर्थ की चीजों के लिए भागता है वो तीनों कालों में दुख पाता है, भूत, भविष्य और वर्तमान, पास्ट, प्रेजेंट एंड फ्यूचर। वो तीनों कालों में दुख पाता है जो मुझे भूलकर, मेरा नाम छोड़कर अन्य किसी वस्तु का, किसी भी वस्तु को चाहता है अथवा चौबीसों घंटे उसी का चिंतन करता है, उससे बड़ा मूर्ख कोई नहीं है। क्योंकि मानव जीवन का बहुमूल्य और जो सबसे बड़ा गिफ्ट है वो है प्रभु की प्राप्ति, ज्ञानियों के लिए मोक्ष। लेकिन इतने बड़े परम पद को त्याग कर, इतनी बड़ी उस विशेषता को भूलकर जीव माया के चक्कर में सिर्फ और सिर्फ ईश्वर को छोड़ता है। और कई लोग तो आपको ऐसे भी समझदार मिलेंगे, जब आप भक्ति करने जाएंगे, आप भजन करने जाएंगे, आप मंदिर जाएंगे तो आपको कहेंगे अरे तेरे हाथ क्या पड़ेगा भाई, क्यों जा रहा है, क्या मिलने वाला है तुझे, कुछ भी तेरे पल्ले पड़ने वाला नहीं, अरे छोड़ भगवान नाम की कोई चीज। बहुत से आप लोग, आप, आप, आपने देखा होगा बहुत से श्रेष्ठ लोग तो यहां तक मिल जाते हैं, भगवान किसने देखा है? Who has seen God? Who has seen the God? वो कहता है तुमने देखा है भगवान को? ये मूर्खता है, ये मूर्खता है। तुम छोटी सी चीज तुम्हारे जो शरीर में होती है, तुम सर का दर्द नहीं देख सकते। तुम बता सकते हो कि तुम्हारे सर का दर्द ब्लैक एंड वाइट है, रेड है कि येलो है कि ब्लू है? फील करते हो तुम सर का दर्द जरूर कि हाँ कुछ प्रॉब्लम है, लेकिन तुम बता नहीं सकते कि वो क्या कैसा है। तो जब दर्द को तुम, पेन को तुम फील कर रहे हो, भगवान को फील करके देखो। दर्द को तुम प्रत्यक्ष प्रकट नहीं कर सकते, लेकिन भगवान को प्रत्यक्ष प्रकट कर सकते हो अगर आपकी भावना, क्योंकि इसका प्रमाण है, इतिहास गवाह है, पुराण इसका प्रमाण दे रहे हैं, वेद गवाही देते हैं, गीता गवाही देती है, रामायण गवाही देती है। सर्वम कृष्णमयम जगत सर्वम खल्विदम ब्रह्म, ईश्वर अंश जीव अविनाशी, हम उसी के अंश हैं। कहो सो कहां जहां प्रभु नहीं, प्रभु कहां नहीं है, भगवान कहां नहीं है। लेकिन दो चार डिग्रियां पा लेने के बाद भगवान की दी हुई बुद्धि का दुरुपयोग करके हम भगवान को ही न माने, उससे बड़ा मूर्ख कोई नहीं। Think for a while, what will go with you. हमारे साथ, तुम्हारे साथ क्या जाएगा, क्या जाएगा? जब हम शमशान जाएंगे, न मकान जाएगा, न गाड़ी जाएगी, न बेटा जाएगा, न बेटी जाएगी, न पत्नी जाएगी, न पति जाएगा, न मेरा बैंक में जमा हुआ कोई पैसा जाएगा, तो क्या जाएगा? बोले सब भगवान का भजन और नाम जाएगा और अच्छे कर्म जाएंगे। तो जब मैं ये जानता हूं कि मेरे साथ कुछ नहीं जाएगा, इसके बावजूद भी मैं 24 के 24 घंटे उन्हीं को देता हूं जो नहीं जाएगा, और जो जाएगा उसके लिए कह देता हूं कि भगवान है ही नहीं, तो कौन हुआ मूर्ख? खाली हाथ जो जानबूझ के जा रहा है वो मूर्ख है कि नहीं? खाली हाथ जो जानबूझ के जाना चाहते हैं वो मूर्ख है कि नहीं? पूरे जिंदगी बचपन खोया खेल कूद में, भरी जवानी सोया, देख बुढ़ापा अब क्यों सोचे क्या खोया क्या पाया। अब हम सोच रहे हैं कि मेरे साथ क्या जाएगा, मैं खाली हाथ जा रहा हूं। लेकिन खाली हाथ जाने के लिए तैयार कौन था? आप ही ने तो सारा टाइम अपने यहाँ वहाँ सब संसार में माया। मैं ये नहीं कि I am not against any आधुनिक जो वस्तु हैं उनके अगेंस्ट नहीं हूँ, पैसे की मैं अगेंस्ट नहीं हूँ, मैं परिवार के अगेंस्ट नहीं हूँ, या कोई भी नहीं है। भगवान के भी जब संसार में आए तो भगवान के भी परिवार थे, लेकिन सत्कर्म भी उनके साथ थे। हम सबको चाहिए, हमें मूर्ख नहीं बनना है। अब आप डिसाइड करिए हमको मूर्ख बनना है कि नहीं बनना है। मैं ये नहीं कहता कि छोड़ के बाबा जी हो जाओ, मैं ये कहता हूं घर में रहकर, घर में ही रहकर प्रभु का भजन कीजिए, स्मरण कीजिए, चिंतन कीजिए, अच्छे कर्म कीजिए, दीनहीनों की सहायता कीजिए और भगवान से रोज मिलने की इच्छा कीजिए। अगर मूर्ख नहीं बनना चाहते हो तो यही उपाय है कि धर्म और कर्म दोनों को साथ लेके चलो। और सिर्फ मूर्ख बनना चाहते हो तो भैया इस संसार में बहुत से ऐसे लोग हैं जो सिर्फ पीछे पड़े हैं माया के, उनका तीनों काल बर्बाद हो गया। अंततोगत्वा भगवान भी कहते हैं ऐसे लोग वो हैं जो स्वयं अपने हाथों से ही अपने विनाश की नींव खोदते हैं, जो मानव जीवन पाकर मुझे नहीं बसते, कुछ सत्कर्म नहीं करते, नाम स्मरण नहीं करते, तीर्थ यात्रा नहीं करते, वही संसार के सबसे बड़े मूर्ख हैं। तो मैं प्रार्थना करता हूं कि हम और आप मूर्ख न बने, भगवान का भजन करें, यही आप सबसे प्रार्थना। अगर हाँ किसी और को भी मूर्ख बनने से बचाना हो तो ये वीडियो उस तक जरूर भेजिएगा। राधे राधे।
Vishwa Shanti Seva charitable trust के द्वारा चलाए जा रहे सोशल मीडिया से आप सभी भी जुड़ें। यूट्यूब के सब्सक्राइबर बनने के लिए यूट्यूब में टाइप करें देवकीनंदन जी महाराज। फेसबुक पर पूज्य महाराज जी के आधिकारिक पेज को लाइक करने के लिए देवकीनंदन ठाकुर जी सर्च करें। ट्विटर पर पूज्य महाराज जी को D N underscore Thakur underscore ji follow करें।